हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है YRS Class में। आज की इस वीडियो में मैं हिंदी के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न बताने वाला हूं, जो कि परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यह वीडियो क्लास 10 और 12 दोनों के लिए है, क्योंकि क्लास 10 और 12 में जो बहुविकल्पी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो लगभग सेम पूछे जाते हैं, मतलब कि जो 10 में पूछे जाते हैं वही जो है 12वीं क्लास में भी पूछे जाते हैं। तो 10वीं और 12वीं क्लास वाले यह वीडियो अंत तक देखिएगा, जिससे कि आपको जो है मालूम पड़ जाएगा कि किस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और कौन-कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं ये समझा दूँ कि जो क्वेश्चन पूछा जाता है परीक्षा में वो किस तरह से पूछा जाता है। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि क्लास 10 में किस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये है 2020 का हिंदी का पेपर, जो अभी जो है जिन लोगों ने 2020 का हिंदी का पेपर दिया था। तो समझ लेते हैं पहले कि एग्जाम में किस तरह से प्रश्न पूछा जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुविकल्पी क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछा जाता है। जैसे यहाँ पे पहला पूछा गया है कि निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दिया गया है। इन चारों ऑप्शन में जो है एक सही है उसे हमें क्या है सही का निशान लगा, मतलब सही उसके चुनकर हमें कॉपी में लिखना रहेगा। इसी तरीके से यहाँ पे दूसरा दिया गया है कि निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक कृति के रचना का नाम लिखिए। मतलब यहाँ पे चार दिया गया है, चार रचना दिया गया है, इन चारों में से केवल हमें जो है एक रचना का नाम लिखना है। यहाँ, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, कहा गया है कि किसी एक रचना का रचनाकार का नाम लिखना, मतलब लेखक का हमें नाम लिखना है। तो इन चारों में से किसी का भी एक लिख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पे पूछा गया है कि तीसरा कि भेंट वार्ता विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखिए। तो ये था 10वीं का, कुछ इस तरह से मतलब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी तरीके से क्लास 12वीं में देख लेते हैं, ये है क्लास 12वीं का जो है समान हिंदी यानी कि हिंदी का पेपर। इसी में इसमें भी इसी तरह से बहुविकल्पी टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूछा गया है कि विचार प्रवाह के लेखक हैं, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, 1 2 3 4। इसी तरह से आगे जो पूछा गया है कि मैला आंचल किसका उपन्यास है, चार ऑप्शन दिया गया है। यानी कि जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो क्लास 10 और 12 में जो है सेम तरीके से पूछा जाता है, बस या क्वेश्चन क्या होता है अंतर होता है, क्वेश्चन कुछ अलग प्रकार से वहाँ पूछा जाता है, अलग प्रकार से कक्षा 10 और 12 दोनों में अलग अलग तरह से पूछा जाता है। तो आइए इस वीडियो में हम देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आप लोगों को जरूर से जरूर याद कर लीजिएगा। यहाँ पे देख मैं डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ, तो क्योंकि कभी कभी होता है क्या है परीक्षा में जो है ऑप्शन टाइप का क्वेश्चन पूछ लेता है और डायरेक्ट पूछ लेता है, तो आप लोग जो है डायरेक्ट आंसर याद करिएगा तो अच्छा रहेगा। पहला क्वेश्चन है कि भाषा योग वासिष्ठ के लेखक हैं। ये क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए तो आपको बताना है राम प्रसाद निरंजनी। वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला है कि भूले बिसरे चित्र के रचनाकार का नाम लिखिए, या फिर इस तरह से क्वेश्चन पूछा, पूछा जा सकता है कि भूले बिसरे चित्र के लेखक का नाम लिखिए, तो आपको बताना है भगवती चरण वर्मा। वेरी इंपॉर्टेंट ये भी है।
सभी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो है हर बार जो है परीक्षा में पूछे जाते हैं। कोई क्वेश्चन अगले साल पूछ लिया है, फिर उसके दो साल बाद पूछ लिया है, तो आप लोगों को सभी क्वेश्चन जो है याद करना है। अगला है तीसरा, रेशमी टाई किस विधा पर आधारित रचना है। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आप लोग समझना होगा। इसमें कहा जा रहा है कि रेशमी टाई जो ये रचना है किस विधा पर आधारित रचना है, मतलब कि विधा, ये जो विधा लिखा गया है, विधा का मतलब क्या होता है। ये विधा का मतलब मैं आपको समझा दूं। विधा का मतलब ये होता है कि जब भी विधा का नाम आए, आप लोग ध्यान देना, जब भी विधा का नाम आए तो आप लोग, आपके दिमाग में ये होना चाहिए, हमसे ये पूछा जा रहा है कि विधा का मतलब ये होता है कि निबंध, नाटक, आत्मकथा, कहानी, एकांकी आदि। ये हमसे पूछा जा रहा है कि जो रचना है, जैसे यहाँ पे रचना पूछा गया है कि क्या रेशमी टाई किस विधा पर आधारित रचना है, तो ये क्या है, एकांकी है, तो एकांकी है ये। तो मतलब कि विधा पूछे तो मतलब इन्हीं में जो है, इन जो यहाँ पे मैंने नाम लिखा है इनमें से ही कोई एक होगा, मतलब कि निबंध होगा या तो नाटक होगा या तो आत्मकथा होगा या कहानी होगा या एकांकी होगा, ये चीज़ होता है। तो आप लोग समझ गए होंगे। जब भी पूछे कि रेशमी टाई किस विधा पर, विधा शब्द आया तो आपको बताना है क्या आधारित रचना है, तो आपको बताना है एकांकी है। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भेंट वार्ता विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखिए। यहाँ पे देखिए कहा गया है कि भेंट वार्ता जो है किसी एक लेखक का नाम लिखिए पूछ रहा है, तो लेखक का यहाँ पूछ रहा है लेखक का नाम लिखिए, तो आपको क्या करना है, लेखक का नाम लिखना है। तो लेखक का नाम क्या लिखना है, गिरिराज शरण अग्रवाल। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया था। अगला है पांचवा, पांचवा है कि बर्फ की गुड़िया के लेखक का नाम लिखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। इसके जो लेखक हैं जयप्रकाश भारती, ये आपको याद रखना है। छठवें नंबर पर है मेरी कॉलेज डायरी के लेखक का नाम लिखिए, या फिर ये क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि मेरी कॉलेज डायरी रचना के लेखक का नाम लिखिए, तो आपको क्या बताना है, डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा। अगला क्वेश्चन है सातवां, क्या भूलूं क्या याद करूं कौन सी विधा है। तो विधा मैंने बताया था कि जब भी विधा पूछे तो इनमें से ही कोई रहेगा, निबंध या नाटक या आत्मकथा या कहानी या एकांकी। इसमें क्या पूछा गया है, क्या भूलूं क्या याद करूं कौन सी विधा है, तो आपको क्या है, ये आत्मकथा है, ये ये आपको याद रखना है। अगला है आठवां, दीपदान, दीपदान एकांकी के लेखक का नाम लिखिए। यहाँ पे साथ साथ में ये भी बताया गया है कि दीपदान जो है वो एकांकी है, यानी क्या है, एकांकी है। पहले समझ लेते हैं कि दीपदान एकांकी के लेखक का नाम लिखिए। ये क्वेश्चन पूछे तो आपको बताना है डॉक्टर राम कुमार वर्मा। और ये भी क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि दीपदान कौन सी विधा है, तो आपको बताना क्या है, एकांकी है। क्या बताना है, एकांकी। ये आप लोग जो है जब आप लोग आप कॉपी में उतारने लगना है इसको जब है तो आपको ये भी लिख लेना है, दीपदान कौन सी विधा है, उसके आगे आपको लिखना है एकांकी, क्योंकि ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है।
अगला क्वेश्चन है नौवां, गीतावली के कवि का नाम लिखिए। तो गीतावली कवि के नाम क्या है आपको बताना है, तुलसीदास, वेरी इंपॉर्टेंट है। दसवां है कि कामायनी के लेखक कौन हैं? क्या है, कामायनी के लेखक कौन है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, इसका मैं आंसर नहीं बताऊंगा, आप लोग इसका जो है कमेंट करके बताइएगा कौन सा ऑप्शन सही है। तो क्वेश्चन है कि कामायनी के लेखक कौन है? पहला ऑप्शन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दूसरा है जयशंकर प्रसाद, तीसरा है रामचंद्र शुक्ल और चौथा है कोई नहीं। तो इसका आंसर जो है हमें कमेंट करके बताइएगा कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो मैं कमेंट में ही आपका जवाब दूंगा कि आपने सही जवाब दिया है या गलत दिया है। तो इसका जो जो अगर आपने, आप लोग जरूर उत्तर दीजिएगा, या तो गलत हो गया तो सही होगा। इसका आंसर जो है मैं कमेंट में ही आपका बता दूंगा कि कौन सा ऑप्शन आपने सही दिया है या गलत दिया है, और उसका आंसर भी बता दूंगा। तो स्टूडेंट ये थे कुछ महत्वपूर्ण जो है बहुविकल्पी प्रश्न क्लास 10 और 12 का हिंदी विषय का। आप लोग इन सभी प्रश्नों को अच्छे से ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिएगा। और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आपको जो है ये पहला वीडियो मिला है, इसके बाद दूसरा वीडियो आएगा, तीसरा वीडियो आएगा, इसी तरह से वीडियो आपको मिलता रहेगा। और एक चीज़ और बता दूं, हमारे चैनल पर जो है सभी विषय का क्लास 10 और 12 का जो है सभी विषय का तैयारी कराया जा रहा है। अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पर, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग नोट कर लीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमें मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपका प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है nine eight nine two five nine two seven seven two. इस पर हमें जो है मैसेज कर दीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो क्लास 10 और 12 का कोई भी विषय का, तो हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आया होगा। वीडियो को पसंद आया वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.